स्वाधिन्दता के अमरित महस्व पर आज से हर घर तिरंगा अभियान शुरू हो रहा है। इसे लेकर बीजेपी विधायक मंदाताई मात्रे ने एपीमसी की अनाच मंडी में व्यापारी और नागरिकों को तिरंगा भेट दिया। इस करक्रम में व्यापारी संग के निले स्पोरा, विजय भूटा, अमरितलाल जैर समेत कई पदाधिकारी मौचूद थे। देखिए रिपोर्ट। आजादी के अमरित महस्व पर हर घर तिरंगा भियान ने नया जोस भर दिया है। आजवासी की अनाज मंडी में व्यापारी संगठन ग्रोमाद और आयोजित एक कारक्रम में इसका नजारा देखने को मिला। जहां बीजेपी विधायक मंदाताई मातरे ने सायक्रों व्यापारियों और नागरिकों को तिरंगा थमा कर अमरित महस्व में सहभागी बनने के लिए प्रेरित किया। अपने संबोधन में विजेपी नेता मंदाताई मातरे ने कहा कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने हर घर तिरंगा भियान चला कर देशवासियों को आजादी पर्व में सहभागी बनने का आवान किया है। इसे आगे बढ़ाते हुए आज यहां तिरंगा वित्रण किया गया ताकि नागरिकों में देशवाक्ती बढ़े और सभी स्वतंतरता के उस्सों का आनंद ले सके। आप भी सुनिए। दिन से आप देख रहे हैं। हम तिरंगा रहाली निकाल रहे हैं, लोगों को जेंडा बाढ रहे हैं। घर घर में तिरंगा दे रहे हैं। आज एप एमसी मार्केट में हम लोग दाना बंदर में आये हैं। हमारे जो गुजराती व्यापारी है। उन्होंने बड़े शोक से यापर मिटाई के बदले शक्कर बाटिये गरीब लोगों में। और सबको जेंडा देकर उनका सौगत किया है। कि हर घर जेंडा, हर दुकान में जेंडा लगना चाहिए, सबको बहुत खुशी है। सब 17 दीन का एतेवार अपने घर के हिसाब से अच्छे से मना रहे है। वहीं एपीमजी के संचाला कनिले स्वीरा ने कहा कि प्रधानमंत्री का आवान है कि हर घर में आजादी का जलोस हो और इसी अभियान को लेकर वियापारी वर्ग कारिकरम चला रहा है। उन्होंने तिरंगे का सम्मान करने और अपमान से बचाने का भी आवान किया। पंतवरदान नरेंद्र मोधी जी ने जो देश भर में आगास किया है कि आजादी का पच्चेतरवा वर्ष हर घर में उसका जलोस होना चाहिए। उसी प्रोग्राम के तहित हम वेपारी लोगों ने यहां पर आज हर एक वेपारी के यहां एक जेंडा और अभू मिठाय के नाम पर शक्कर ऐसे हर एक गटक को बाटने का कारेकरम रखा है। हमारे कारे समराट आमदार मान्या बंदाताई मात्रे जी के उपस्टिटी में यह कारेकरम हमने किया है और देश के और एक नागरिक होने के नाते हम सबका यह फर्ज बनता है कि हम जिम्यदारी पूर्वक इस तिरंगे का हम तेवार मनाए और तिरंगे का सन्मान भी करें। बेरो रिपोर्ट, टीवी वन इंडिया